आज बताऊंगा आपको कि voter id card आप घर से बैठे बैठे ऑनलाइन कैसे डाउनलोड कर सकते हो। जिस तरह से आधार कार्ड एक बहुत ही इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है, उसी तरह से voter id card भी इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है। Voter id card से भी जो है आप बहुत सारे सरकारी कामों को या फिर गैर सरकारी प्राइवेट कामों को जो है आप निपटा सकते हो। लेकिन कभी-कभी जो है ये अगर गुम हो जाता है, बुतला जाता है, चोरी हो जाता है, तो आपका बड़ा जो है ना मुसीबत हो जाता है उस समय। आप ये मत समझिए कि voter id card का इस्तेमाल खाली खाली जो है ना वोट देने के लिए होता है, ऐसा नहीं है। उसके अलावा भी जो है बहुत सारा काम है जहां पर केवल और केवल voter id card आपसे मांगा जाता है। तो अगर voter id card नहीं है तो बड़ा दिक्कत आपको हो जाएगा। चलिए इसको डाउनलोड करने का जो है ना आपको मैं एक उपाय बताता हूं। पहले तो इसका जो है ना डाउनलोड करने का ऑप्शन नहीं था, लेकिन अभी सरकार ने लोगों के परेशानी को जो है ना हल कर दिया है। तो e-epic के रूप में आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। e-epic का फुल फॉर्म होता है electronic electoral photo ID card, e EPIC याद रखिए। तो ये डाउनलोड करने का जो ये सिलसिला चालू हुआ है गवर्नमेंट के द्वारा, वो आपका 25 जनवरी को था आपका राष्ट्रीय मतदाता दिवस, ठीक है ना। तो उसी मौके पर इसको सरकार ने जो है मान्यता दिया और लोग इससे फायदा उठा रहे हैं। सबसे पहले आप e-epic को समझ लीजिए, e-epic होता क्या है। तो e-epic जो है ना एक पीडीएफ फॉर्मेट का जो है वर्जन है, जिसको आप आसानी से इसके वेबसाइट से मैं आपको बताऊंगा डाउनलोड कर सकते हो। इसको आप प्रिंट भी कर सकते हो, आप इसको अपने मोबाइल में, कंप्यूटर में सेव करके रख सकते हो, या फिर जो आपका क्या ये होता है ना आपका डिजी लॉकर, वहां पर भी इसको जो है आप अपलोड करके रख सकते हो। आसानी से प्रिंट करके अपने आप जो है ना पर्स में भी रख के इसका यूज कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। आपको मैं दिखाता हूं कि इसको डाउनलोड कैसे करना है। गूगल पर जाना है और आपको सर्च करना है download voter id card. तो ये देखिए, ये दूसरा वाला लिंक है www.nvsp.in, ठीक है ना। ये जो वेबसाइट है इसको यहां से आपको ओपन करना है। तो यहां पर देखिए, इसी e-epic के बारे में मैं आपको अभी बता रहा था, तो इसी को आपको डाउनलोड कर लेना है। इसी से आपका सारा काम हो जाएगा। अगर चोरी हो गया है, डकैती हो गया है, गिर गया है, आपका काम वोटर आईडी के चलते जो है रुका हुआ है, तो ये अगर आप डाउनलोड कर लीजिएगा तो बिल्कुल आपका काम जो है हो जाएगा और कोई काम रुकेगा नहीं। तो हमको क्या करना है, इसके ऊपर में क्लिक करना है। यहाँ पर जो है यूजर नेम, पासवर्ड ये सब मांग रहा है। तो आपका अगर अकाउंट इसमें नहीं है तो जो है ना अपना एक अकाउंट जो है ना यहाँ से आप इसको रजिस्टर जरूर कर लीजिएगा क्लिक करके। अपना मोबाइल नंबर डाल के यहाँ पर जो है ना एक ओटीपी कोड आएगा, उसके माध्यम से आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। उसके बाद फिर से दोबारा जो है ना यहाँ पर आप जाके लॉगिन अपना कर लीजिएगा। लॉगिन करने के बाद जो है आपको download e-epic का ऑप्शन आएगा, समझें।
और यहाँ पर जो है मैं आपको बता दूं, e-epic number download करने से पहले आपसे पूछेगा, ठीक है, ये जो आपके voter id card पे जो नंबर होता है उसी नंबर को डालना होता है। अगर वो नंबर आपके पास नहीं भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको सर्च करने का भी ऑप्शन देगा, आप उसको सर्च भी कर सकते हो। सर्च करने पर आप अपने आप को अगर वहां पर देख पाते हो तो उसका ईपिक नंबर आएगा, उसको कॉपी कर लीजिएगा, फिर से उसको डाल के उसको आसानी से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारे, मैंने आपको ये रास्ता दिखा दिया है, आप यहाँ से कर लीजिएगा। हमारे पास तो अभी ईपिक नंबर नहीं है किसी का, अगर रहता तो मैं आपको दिखाता, लेकिन रास्ता मैंने आपको दिखा दिया है, इस रास्ता पर चलना आपको है। इसी तरीके से आप जो है अपना डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, आपको इससे बेनिफिट होगा। धन्यवाद।